तीन अक्टूबर 2014 को शुरू हुए प्रधानमंत्री के मन की बात कार्यक्रम के आज 100 एपिसोड पूरे हो गए हैं। 100 एपिसोड का ये स्वर्णिम सफ़र है और इस सफ़र में न केवल प्रधानमंत्री ने संवाद किया, बल्कि प्रदेश भर से, देश भर से आए उन तमाम सुझावों और उन पत्रों को पढ़ा है, साथ ही उनका जवाब भी दिया है। आधुनिक भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सबसे पुराने संवाद माध्यम रेडियो का इस्तेमाल करते हैं देश की जनता से बातचीत करने के लिए। और ये माध्यम बेहद सशक्त साबित हुआ है और इसी कड़ी में आज शिमला राजभवन में स्पेशल स्क्रीनिंग का आयोजन किया गया है। 100 एपिसोड पूरे हो गए हैं, ऐतिहासिक दिन ये है। और इसी कार्यक्रम में हिमाचल प्रदेश के राज्यपाल शिव प्रताप शुक्ल मुख्य अतिथि के तौर पर मौजूद हैं। तो आइए देखते हैं इस कार्यक्रम के कुछ अंश।
हम सबके लिए ऐतिहासिक और गौरव का क्षण है जब हम माननीय प्रधानमंत्री जी के संवाद के इस शतकीय कार्यक्रम के साक्षी बने। कोई भी देश तभी तरक्की कर सकता है जब उस देश की जनता अपनी बात को देश के मुखिया तक और देश का मुखिया अपनी बात को जनता तक पहुंचाता है। इसका एक महत्वपूर्ण पक्ष समाज में अच्छे सामाजिक कार्य करने वाले को सामाजिक नायक के रूप में उभारना, ताकि वे एक आदर्श के रूप में परिवर्तित होकर के अन्य लोगों को अच्छा कार्य करने के लिए प्रेरणा दे सकें। नेकराम जी शायद उसी के एक अनुभव के पात्र हैं। मुझे कहते हुए हार्दिक प्रसन्नता हो रही है कि अपने विभिन्न एपिसोड में उन्होंने हिमाचल प्रदेश के सत्रह व्यक्तियों और संस्थाओं का नाम लेकर के समय समय पर हिमाचल को प्रोत्साहित किया था, हिमाचल के लोगों को गौरवान्वित करने का काम किया था, जिन्होंने समाज में प्रेरणादायक कार्य किए। मन की बात एक ऐसी बात रही है जिसमें आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने पूरे सौ एपिसोड कर डाले, लेकिन इस पूरे सौ एपिसोड में एक भी एपिसोड में कहीं भी राजनीतिक चर्चा ही नहीं किया। देश का प्रथम सेवक, देश का प्रधानमंत्री, देश का प्रधान सेवक, जिसने प्रधानमंत्री चुने जाने के बाद भी अपने को प्रधान सेवक मान लिया था, जो अंत में उन्होंने अपने उपनिषद की बात को बताया चरैवेति चरैवेति चरैवेति, चलते रहो चलते रहो चलते रहो। उसकी संकल्पना ये थी कि आप जो भी सामाजिक कार्य उठाते हो, उस सामाजिक कार्य को करते रहो करते रहो करते रहो और वह समाज को प्रेरणा देती रही।
मन की बात कार्यक्रम के 100 एपिसोड पूरे हो गए हैं और इस मौके पर राजभवन शिमला में खास स्क्रीनिंग का आयोजन किया गया। और आज आयोजन में हिमाचल प्रदेश के महामहिम राज्यपाल शिव प्रताप शुक्ल जी मुख्य अतिथि के रूप में मौजूद रहे और खुद बातचीत के लिए राज्यपाल हमारे साथ मौजूद हैं। आइए उनसे बातचीत करते हैं। राज्यपाल जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका दूरदर्शन में।
धन्यवाद।
आ, सर, सौ एपिसोड पूरे हो गए हैं मन की बात कार्यक्रम के, स्वर्णिम सफ़र रहा है, किस तरह से देखते हैं?
सबसे बेहतरीन बात इसकी ये रही है कि प्रधानमंत्री जी अपने सौ एपिसोड को पूरा करने कर लिए, उन्होंने जनता के मन को छूने का काम किया और जनता ने उनके मन को छूने का काम किया। इतने बड़े उस पर तीन तारीख से अक्टूबर से चौदह से शुरू हुआ है और आज तक के सफ़र में यह कितनी महत्वपूर्ण बात है कि प्रधानमंत्री ने एक बार भी अपने एपिसोड में किसी राजनीतिक भाषा का प्रयोग नहीं किया। और लोगों की समस्याओं को जाना, लोग देश के लिए क्या कर रहे हैं उनको जाना, किस व्यक्ति को कहाँ से उठाना है इसको जाना और ला करके राष्ट्रीय फलक पर उसको रख दिया, जिसको एक पहाड़ पर जो है कूड़ा बीनने वाले व्यक्ति ने ये बता दिया कि मैं तो कभी सोचता भी नहीं था कि मुझे ला कर करके आप यहाँ खड़ा कर दे, कैसे आपने मुझे ढूंढ लिया। तो ये प्रधानमंत्री की दूरदृष्टि है जिसको उन्होंने अपने मन के बात में स्थान स्थान पर ला करके लोगों का हिमाचल की भी कई बार चर्चा किया, जिसकी चर्चा मैंने वहाँ किया है, साइकिलिंग से लेकर सभी की सभी की चर्चा किया है, पद्म पुरस्कारों की चर्चा किया है। तो मैं समझता हूँ कि यह सवा एपिसोड सबको जोड़ करके जो बना है, निश्चित रूप से देश की जनता को, बहुत बड़े देश जनता को प्रभावित किया है। जैसे उस समय जब रामायण हो चल रहा था तो सड़कें सूनी हो जाती थी, वैसे मुझे लगता है कहीं न कहीं उसका एक पार्ट रहा है। प्रधानमंत्री जी के इस मन की बात में लोग रेडियो लेकर के बैठ जाते थे कि आज प्रधानमंत्री क्या कहने वाले हैं।
जी, सबसे पुराना माध्यम रेडियो माना जाता है और प्रधानमंत्री ने संवाद के लिए वही माध्यम चुना है, किस तरह से देखते हैं?
अब इधर तो चैनल्स आ गए थे, प्रिंट मीडिया के बाद वह स्थान चैनल ने लिया था। धीरे धीरे जो विविध भारती के गाने हुआ करते थे, रेडियो से सुना करते थे हम लोग, वो ख़त्म हो गया था। एक बार प्रधानमंत्री ने पुनः उसकी याद दिला दिया है और सब के सब लोग विविध भारती के गाना भी सुन रहे हैं और प्रधानमंत्री के मन की बात भी सुन रहे हैं।
सर, आखिरी सवाल आपसे, जिक्र मात्र से प्रधानमंत्री के जन आंदोलन कोई भी बात हो जाती है, अक्सर महिला सशक्तिकरण और शिक्षा को लेकर के बल दिया जाता है, तो क्या मानते हैं कि मन की बात कार्यक्रम कितना सार्थक सिद्ध हुआ है इन दोनों मुद्दों पर?
मैं समझ रहा हूँ कि हरियाणा के व्यक्ति ने जब ये कहा, बच्चियों के साथ अपना सेल्फी दिखाया, वह प्रधानमंत्री के शब्दों को सिद्ध करता है। और ये मैं कह सकता हूँ कि प्रधानमंत्री ने सबके मन को छू, छुआ है, इसी नाते यह मन की बात हुई है। हमारे और तुम्हारे दोनों की मन की बात जब आपस में हो जाती है तो वहाँ कोई न कोई सृजन हो जाता है, प्रधानमंत्री ने वही किया है।
परीक्षा पे चर्चा जैसे कार्यक्रमों के माध्यम से प्रधानमंत्री ने हमेशा विद्यार्थियों के तनाव को दूर करने का प्रयास किया है और बहुत सारे सुझाव भी उनसे मांगे और इसी कड़ी में हिमाचल प्रदेश के अंशुल शर्मा का जिक्र मन की बात कार्यक्रम में किया गया था। अंशुल शर्मा आज हमारे साथ खुद मौजूद हैं, हम उनसे बात करेंगे और जानेंगे कि कितना सशक्त माध्यम मानते हैं परीक्षा पे चर्चा जैसे कार्यक्रमों को। अंशुल, आप सबसे पहले तो ये बताएँ कि जब प्रधानमंत्री ने आपका जिक्र मन की बात कार्यक्रम में किया तो किस तरह का आपको महसूस?
मेरे को बहुत उत्साहित हुआ और मतलब एक गौरवान्वित महसूस हुआ कि माननीय प्रधानमंत्री जी ने मेरा ज़िक्र अपने इस कार्यक्रम में किया। मैं आज की युवा पीढ़ी को भी ये संदेश देना चाहूँगा कि उन्हें इस तरह के कार्यक्रम में बढ़ चढ़ कर भाग लेना चाहिए। अपने विचार जो हैं वो समाज के प्रति अपने विचार व्यक्त करने चाहिए।
क्या मानते हैं कि प्रधानमंत्री जिस तरह बच्चों को मोटिवेट करते हैं उनकी परीक्षाओं के समय में, वो कितना कारगर सिद्ध होता है उन बच्चों के लिए जो कहीं ना कहीं तनाव महसूस करते हैं?
जो प्रधानमंत्री जी अपने इन कार्यक्रम के द्वारा जो आजकल की युवा पीढ़ी को प्रेरित करते हैं, उससे उन्हें मतलब एक तरह का मतलब प्रेरित होने का ज़रिया मिल जाता है। खुद को तथा समाज के अन्य वर्ग को भी प्रेरित कर सकते हैं।
बहुत बहुत शुक्रिया अंशुल जी बातचीत के लिए। मन की बात कार्यक्रम के सौवें एपिसोड की खास स्क्रीनिंग में न केवल राज्यपाल, साथ ही साथ हिमाचल प्रदेश के जो गौरव हैं पद्मश्री, वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। खासतौर पर विद्यानंद सरैक जी, उनसे भी हम जानेंगे और बातचीत करेंगे कि मन की बात कार्यक्रम को कितना सार्थक मानते हैं संवाद के माध्यम से। सर, बहुत बहुत स्वागत आपका पहले तो।
धन्यवाद जी।
सर, मन की बात कार्यक्रम की सौ कड़ियाँ पूरी हो गई हैं, क्या मानते हैं कितना सार्थक रहा है ये सौ कड़ियों का स्वर्णिम?
ये प्रशंसनीय है और प्रेरणादायक है, क्योंकि जिस तरह से भारत के प्रधानमंत्री महोदय ने इन सौ कड़ियों को पूरा किया है, जिसमें गैर राजनीतिक व्यवस्था रख करके और आम जनता के साथ ज़मीन पर लोगों से काम और ज़मीन को तराश करके ये प्रेरणा दी है आने वाले समय में कि घर का मुखिया किस तरह से संस्कार और संस्कृति और सभ्यता को आगे बढ़ाता है, वो एक प्रेरणादायक है। उसमें विषय चाहे गरीबी उन्मूलन का है, चाहे भ्रष्टाचार का है, चाहे किसानों से संबंधित, चाहे मुलाजमों से संबंधित है या सैनिकों से संबंधित है, देश की हर विधा, हर व्यवस्था को मन की बात कह करके उनके हर मन से जिस जगह जिसका मन लगा हुआ है उस जगह पर उस मन से उन उन्होंने अपने मन को साझा किया है। ये एक बहुत बड़ी प्रेरणा हुई आने वाले वक्त के लिए वो, क्योंकि हमारे हमारा जीवन संस्कारों से पैदा हुआ। संस्कार हमें संस्कृति से पैदा होते हैं, संस्कृति पैदा संस्कृति संस्कारों से पैदा होती है। क्योंकि देश के बचाना है तो हमारे को संस्कृति को, क्योंकि culture irrigates the roots of the nation. किसी भी देश को अगर को बचाना है, उनकी जड़ों को सींचना है तो उस संस्कृति को सींचने के लिए ये एपिसोड जब भी सुने हमने, एक प्रशंसनीय कार्य है। और बच्चा, बूढ़ा, जवान, गरीब, अमीर, सभी इन इन उनकी मन की बात की जो उनसे संपर्क है लोगों से, वो एक प्रेरणादायक है। इसको बहुत बढ़ा करके कुछ भी कहो, लेकिन निश्चय ही हर देश के महान व्यक्ति को, हर घर के मुखिया को, हर डिपार्टमेंट के उसके चीफ ऑफिसर को लोगों से फीडबैक प्राप्त करने के लिए इस उनके मन से जुड़ना होगा, उनसे दिल से जुड़ना होगा, तभी हमारा हमारे देश की एकता और अखंडता बढ़ेगी और समग्र विकास के रास्ते खुलेंगे।
हमारे साथ एक और जो पद्मश्री हैं नेकराम शर्मा जी, जिन्हें हाल ही में पद्मश्री से नवाजा गया है, वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। हम उनसे भी बातचीत करेंगे और जानेंगे कि जो मन की बात कार्यक्रम है वो कितना सार्थक सिद्ध हुआ है, क्योंकि कहीं ना कहीं जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं उन्होंने इस वर्ष को मोटा अनाज वर्ष घोषित किया है और साथ ही साथ प्राकृतिक खेती में ही नेकराम शर्मा जी को पद्मश्री सम्मान दिया गया है। मोटा अनाज वर्ष इस वर्ष को घोषित किया गया है प्रधानमंत्री द्वारा और मन की बात में भी कई बार प्राकृतिक खेती को लेकर के जिक्र करते हैं। क्या मानते हैं कितनी सहायता मिलती है प्राकृतिक खेती को बढ़ावा देने?
ये बहुत बड़ी बात है कि हमारे देश के जो प्रधानमंत्री जी हैं उनकी सोच बहुत अच्छी है और यही वजह है कि आज पूरे देश भर में जो प्राकृतिक खेती है और हमारा जो मोटा अनाज है, ये सब चीज़ों को बहुत बल मिल रहा है और ये सब काम करने वाले लोगों को बहुत उनको सम्मान मिल रहा है और उनको ताकत मिल रही है, बल मिल रहा है उनको। तो ये निरंतर रहे, बस यही मेरी कामना है।
पद्मश्री विभूतियों के साथ साथ हमारे बीच वो लोग भी मौजूद हैं जिनका जिक्र प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मन की बात कार्यक्रम में किया है और इन्हीं में हमारे साथ आज मौजूद हैं रामकुमार जोशी जी, जिनका जिक्र प्रधानमंत्री ने किया था उनकी सूक्ष्म लेखन को लेकर के। कई इन्होंने चित्र बनाए हैं अपनी सूक्ष्म लेखन जो इनकी कला है उसको लेकर के। खुद हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद हैं, इनसे बातचीत करेंगे। सर बहुत बहुत स्वागत पहले तो।
नमस्कार जी।
सर, प्रधानमंत्री ने जब आपका जिक्र किया था आपकी कला को लेकर के, तो कैसा आपको महसूस हुआ, ये जानना चाहिए।
बहुत ही अच्छा, बहुत ही अच्छा लगा था कि एक सौ बतालीस करोड़ हो गया। आप जानता हूँ उसमें से अगर मेरा नाम आ रहा है तो ये बहुत ही खुशी की बात थी और मैं बयान नहीं कर सकता हूँ ऐसे। हाँ जी।
सर, जो आपकी कला है ये बहुत कम लोग इस चीज़ को फॉलो करते हैं, तो कब आपने ये चीज़ शुरू की, कब आपने सोचा कि इसको कंटिन्यू किया जाए?
सूक्ष्म, मैंने ये सूक्ष्म लेखन की जो कला थी उन्नीस सौ तिरासी चौरासी में शुरू की थी। मैंने ये सोचा था कि उस समय तो हमारे पास ये मोबाइल ज़रा वगैरह कुछ नहीं थे कि मैं चित्र, मैं मिनिएचर राइटिंग करूँगा तो उसमें जितना मिनिमम स्पेस में मैक्सिमम वर्ड्स भी यूज़ करके रखे जाएंगे। उसके बाद फिर मैंने उसको चेंज कर दिया, क्योंकि मैंने पोस्ट कार्ड पर भी मैक्सिमम वर्ड्स लिखे हुए हैं और उसके बाद डाक टिकट पर भी मैक्सिमम वर्ड्स लिखे हैं और भी बहुत मेरे को, मेरे पे तो रिकॉर्ड ही काफ़ी है, पर अखबारें बताती है, बाकी पता नहीं है। हाँ जी, अभी तो मैंने इस मिनिएचर राइटिंग को और यानी कि चेंज कर दिया, अब मैं स्केच बनाता हूँ मिनिएचर राइटिंग में। हाँ जी,
तो भविष्य में किस तरह की तैयारियां आप कर रहे हैं इसको कंटिन्यू करने?
बहुत ज़्यादा। दो हज़ार इक्कीस अपना इक्कीस को अट्ठाईस नवंबर को जो मन की बात में जब मेरा आया तो उसके बाद मोदी जी का मैंने स्केच बनाया है, तो उसमें अभी जनवरी में स्केच यानी कि बन के तैयार हो गया। अभी मैंने जहाँ दिल्ली में हमें मुझे बुलाया गया था और मौका मिला भी, और कुछ पारिवारिक परिस्थिति ऐसी थी कुछ इस करके मैं वहाँ नहीं जा सका। अभी अभी उनको मौका जब मिलेगा तो मैं उनका जो स्केचेस बनाया हुआ है तो वो उन्हें भेजा जाएगा। वो राम शब्द के द्वारा बनाया गया है और उसमें मैक्सिमम वर्ड्स भी डाले जाएंगे। अभी भी काफ़ी उसमें पारिवारिक भी उनका लिखा हुआ है, जो उन्होंने फैसले किए हैं वो भी उसमें लिखे हुए हैं, जो उन्होंने योजनाएं चलाई हुई हैं वो भी उसमें है। अभी और भी कुछ और डाला जाएगा।
जिस माध्यम को देश के प्रधानमंत्री ने संवाद के लिए चुना है, उसी माध्यम से जुड़ी शालिनी जी हमारे साथ मौजूद हैं, रेडियो जॉकी हैं शिमला में। उनसे भी हम जानेंगे कि क्या मानती हैं रेडियो कितना सशक्त माध्यम है कम्युनिकेशन के लिए। बहुत बहुत स्वागत मैम आप।
Thank you so much. Hi, hello, नमस्कार। मैं हूँ चहकती महकती Shalini from 95 Big FM. At least अपने स्टाइल में बोल तो दूँ, है ना?
बिल्कुल बिल्कुल, और आपकी यही आवाज़ आपकी पहचान है। क्या मानती हैं मैम कि कितना सार्थक है मन की बात कार्यक्रम रेडियो के माध्यम से मास कम्युनिकेशन के लिए?
जी बिल्कुल। आप समझ सकते हैं कि आज सेंचुरी लगाई है प्रधानमंत्री मोदी जी की मन की बात ने, तो ऑब्वियसली सेंचुरी लगी तो सोच लो कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है रेडियो। अ, सिर्फ अ, मन की बात की सेंचुरी नहीं हुई है, जिस तरीके से मन की बात के ये जो हंड्रेड एपिसोड रहे हैं, अ, जो सेंचुरी होती है ना वो एक एक रन से बनती है एक्चुअली, और वो एक एक एपिसोड किस तरीके से इम्पैक्ट डाला है उसने पूरे इंडिया में, पूरी सोसाइटी में किस तरीके से चेंजेस आ रहे हैं। जैसे उन्होंने जिक्र किया था प्रदीप सांगवान जी का भी, हीलिंग हिमालय जो वो क्लीनिंग ड्राइव उनकी रहती है, तो सिक्स मंथ्स में उनकी सिक्स सेवन ड्राइव्स होती थी, now in a day actually four five drives वो कर रहे हैं। मिलेट की जैसे हम बात करते हैं, इसके साथ ही सेल्फी विद डॉटर की बात हुई, किस तरीके से कुछ बिजनेसेस जो उनको लगता है कुछ कलाएं जो विलुप्त हो रही थी जस्ट because of मन की बात, वो सिर्फ इंडिया में ही फ्लरिश नहीं कर रही है। तो ये मन की बात का असर है, ये रेडियो का असर है, ये रेडियो की पावर को बताता है।
बिल्कुल क्या कहीं ना कहीं आप ये बिल्कुल मानती हैं कि जो रेडियो है उसको जीवन दान देने का काम किया है मन की बात कार्यक्रम ने?
बिल्कुल जीवन दान दिया है because radio एक ऐसा माध्यम है कि आप आपके काम को ये नहीं रोकता है और आप चल रहे हो, आप किचन में काम कर रहे हो, आप ड्राइव कर रहे हो, जो रेडियो पे चल रहा है वो आप तक पहुंचता है और आपको सुनाई देता है, आपको पूरी तरह से अपनी अटेंशन वहाँ पर नहीं देनी पड़ती और शायद सबसे बड़ी खासियत ही रेडियो की ये है।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया बातचीत के लिए।
Thank you so much.
तो ये थी चहकती महकती शालिनी और इनका साफ तौर पर यही कहना है कि जो रेडियो है वो एक सशक्त माध्यम है कम्युनिकेशन का और प्रधानमंत्री लगातार जब भी संवाद करते हैं तो ना केवल रेडियो के माध्यम से बल्कि टीवी के माध्यम से भी एक ही समय पर बहुत सारे जो माध्यम हैं उनसे देश भर के लोगों से संवाद करते हैं। मन की बात कार्यक्रम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हिमाचल के सत्रह ऐसे लोग हैं जिनका जिक्र किया है और उन्हीं में से कुछ सदस्य हमारे साथ मौजूद हैं और उनसे हम बात करेंगे, उनसे हम जानेंगे कि कैसे महसूस करते हैं जब प्रधानमंत्री अपने कार्यक्रम में उनका जिक्र करते हैं। तो मस्कुलर डिस्ट्रॉफी पुनर्वास केंद्र मानव मंदिर सोलन का प्रधानमंत्री ने जिक्र किया था और उनके सदस्य विपुल गोयल जी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। सर, बहुत बहुत स्वागत
जी धन्यवाद।
है। सर, कैसा लगा जब प्रधानमंत्री ने मानव मंदिर का अपने कार्यक्रम में जिक्र किया और इसको एक बेहद सराहनीय पहल बताया?
आपने बिल्कुल ठीक प्रश्न किया। इनफैक्ट इसको शब्दों में बयान किया ही नहीं जा सकता। एक तो ये बात कि जो देश के मुखिया हैं इस समय प्रधानमंत्री, वो यदि हमारे किसी भी विषय को उठाते हैं तो उसमें एक नई ऊर्जा हमें मिलती है। और मस्कुलर डिस्ट्रॉफी एक ऐसा अक्षमता है, इसमें रोग नहीं कहूँगा, जिसमें मांसपेशियाँ आपकी धीरे धीरे शिथिल होना शुरू होती हैं। एक नॉर्मल व्यक्ति चलता फिरता कब वो व्हीलचेयर पर आ जाता है उसको ये तक नहीं मालूम होता कि उसकी आखिरी सांस कब आएगी, क्योंकि हार्ट भी हमारा एक मसल है। ऐसे विषय को माननीय प्रधानमंत्री जी ने चुना और ये कहा कि आपकी संस्था, जैसे आपने नाम लिया, पुनर्वास केंद्र मानव मंदिर जिसे जाना जाता है, आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। जब उन्होंने अपने मुख से कहा तो हमें लगा कि कोई यदि पैटिंग करे वो भी माननीय प्रधानमंत्री जी, तो लगता है हम ठीक मार्ग पर अपना कार्य कर रहे हैं। तो एक बहुत आ, हमें साहस मिलता है आगे काम करने का, क्योंकि ये बीमारी, हाँ प्लीज़।
जिस डिजीज़ का आपने जिक्र किया, अक्षमता जिसे हमने कहा, तो क्या इसका कोई इलाज नहीं है जिससे ये जो इससे ग्रसित हो वो जल्दी ठीक हो सके?
मैं, क्योंकि निराशाजनक बात है, फ़िलहाल हम ये नहीं कहेंगे कि इसका इलाज अभी तक नहीं है। हम ये कहेंगे कि इसका इलाज माननीय प्रधानमंत्री जी के इनिशिएटिव से जल्दी हमें देखने को मिलेगा, क्योंकि इसकी जो रिसर्च अभी माइस के ऊपर हुई है, उसके रिजल्ट्स बहुत अच्छे देखने को मिले हैं। तो इसका मतलब ये है कि दवाई जल्दी उपलब्ध हो सकती है यदि इसके लिए प्रॉपर फंडिंग अगर दी जाएगी, जो कि मुझे पूर्ण आशा है कि इसके लिए प्रॉपर फंडिंग यदि एलोकेट होती है तो हमारे साइंटिस्ट इसको ज़रूर इसका इलाज निकाल के लेकर आएँगे। इसका इलाज एकमात्र यदि अभी तक जो अवेलेबल है that is physiotherapy and hydrotherapy. इसके माध्यम से जो हमारी संस्था कर रही है, जो मान लीजिए we we call them catch them young, तीन चार साल की उम्र में जब ये बीमारी के लक्षण देखने को मिलते हैं, यदि उन्हें हम फिजियोथेरेपी और हाइड्रोथेरेपी पे डाल दें तो उनका यथास्थिति यानी कि स्टेटस को मेंटेन रखा जा सकता है, और या फिर यूँ कहें कि इसे बीमारी को प्रोलॉन्ग किया जा सकता है। और जब बीमारी को आपने प्रोलॉन्ग कर दिया तो हम मुख्य धारा से बच्चों को जोड़ने की बात कह सकते हैं एजुकेशन के माध्यम से कि अपने बच्चे को आप पढ़ाइए ताकि वो अच्छा पढ़ लिख लेगा। तो गवर्नमेंट ने ही जैसे पाँच परसेंट जॉब्स रिजर्व रखी हैं किसी भी अक्षमता से जुड़े हुए व्यक्ति के लिए, और ऐसे हमने सैकड़ों लोग हमारी संस्था से निकले हैं जो आज कई लोग तो highest earning members in their families हैं, जो चार्टर्ड अकाउंटेंट्स हैं, जो इंजीनियर्स हैं, और डॉक्टर्स कम हैं थोड़े, और बैंक ऑफिसर्स हैं।
आपके जो शब्द हैं कहीं ना कहीं उन सभी में ऊर्जा का जो है निर्माण करते हैं, जो इस अक्षमता से जूझ रहे हैं और बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो कहीं ना कहीं इस उम्मीद में बैठे हैं कि उन्हें इस जो डिज़ीज़ का है वो इलाज मिलेगा और वो बहुत जल्दी ठीक हो पाएँगे। तो आप एक बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, बेहद सराहनीय काम आप कर रहे हैं। आप का जो शब्द हैं वो कहीं ना कहीं उन्हें बहुत ज़्यादा प्रोत्साहित करते हैं। तो इनकी जो जीवन संगिनी है वो भी हमारे साथ बातचीत के लिए मौजूद हैं, उनसे भी हम बात करेंगे।
कि जो हमारी दिनचर्या होती है सुबह से, वो यही होती है कि जब उठते हैं तो सुबह क्या उनको चाहिए वो प्रोवाइड करना। फिर साथ में हेल्प्स का होना बहुत ज़रूरी है, जो मैं नहीं कर सकती हूँ वो हम अपने हेल्पर हेल्पर्स के थ्रू वो करवाते हैं। और मेरे घर में सिर्फ विपुल जी ही नहीं है, आ, मेरे घर में दो और सदस्य हैं जो सेम प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं और उनमें से जो मेरे देवर हैं जो कि अभी लास्ट ईयर ही पास्ट अवे हुए हैं तो और बाकी ख्याल ये है कि एक दूसरे के साथ कंफर्टेबल होना बहुत ज़रूरी है। ख्याल ये नहीं है कि आप क्या करें, हाथ पैर दबा रही हैं, कुछ कर रही हैं, ऐसा नहीं है।
बट यस, आपकी क्या <clears throat> इस समय आपको क्या चाहिए? आपने चाय पीनी है तो आपको एक सपोर्ट चाहिए, आपको नहाने जाना है तो आपको एक सपोर्ट चाहिए, कुछ भी करना है आपको तो हर तरह की हेल्प चाहिए। तो मैं इस तरह से अपने घर की देख रेख और इन सभी का ध्यान इस तरह से रख पाती हूँ।
तो मानव मंदिर संस्था की जो चेयरपर्सन हैं वो भी हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं, उनसे भी हम बातचीत करेंगे, जानेंगे संस्था के बारे में। सबसे पहले तो मैम आपका नाम जानें।
आ, मेरा नाम उर्मिला बाल्दी है और मैं पिछले थर्टी ईयर्स से इसके साथ इस संस्था के साथ काम कर रही हूँ। जब से मैं इस संस्था से जुड़ी हूँ मुझे तो लगता है मेरा जीवन बहुत बदल गया है और बस मुझे सारा टाइम मस्कुलर डिस्ट्रोफी के लिए काम करने का ही जूझ रहती है।
तो अभी तक क्या मानती हैं कि जो रिसर्च हुई है, जो अभी और आगे चल रही है, वो कितनी सार्थक सिद्ध होंगी भविष्य में इस तरह के जो पेशेंट्स हैं जो अक्षमता से जूझ रहे हैं उनके लिए?
मस्कुलर डिस्ट्रोफी के बारे में तो ये बताएँगे कि अभी तक इलाज तो नहीं है, लेकिन फिजियोथेरेपी, हाइड्रोथेरेपी ये करके हम इसकी बीमारी को थोड़ा रोक सकते हैं। और माननीय प्रधानमंत्री जी ने मन की बात में जब से इसका उल्लेख किया इससे हमारे सेंटर का, तब से हमारे पास मरीज बहुत आ रहे हैं और कॉल भी आ रही है और उन मरीजों से बात कर करके हमें भी बहुत चीज़ें जानने को मिल रही है। इलाज नहीं है, लेकिन अभी इस पर हमें सबसे ज़्यादा जो हम काम कर सकते हैं वो प्रिवेंशन और अर्ली इंटरवेंशन पर। तो अर्ली इंटरवेंशन अगर हो जाती है, पेशेंट को जैसे ही पता चल जाता है कि मुझे मस्कुलर डिस्ट्रोफी है और वो हमारे पास सेंटर पे आता है, उस पर हम बहुत अच्छा रिजल्ट दिखा पाते हैं और हम देखते हैं कि वो काफ़ी सालों तक चल पाता है। तो इसलिए हम चाहते हैं कि सरकार के माध्यम से बहुत ज़्यादा जागरूकता आए कि ये अर्ली इंटरवेंशन में काम हो पाए और प्रिवेंशन पे भी। जैसा कि अभी बताया कि एक घर में तीन तीन बच्चों को हो रहा, अगर एक बच्चे को हुआ उसी समय उनकी जांच प्रॉपर हो जाए, जेनेटिक जांच, तो हम अगले बच्चे को आने से रोक सकते हैं। तो इस ये चीज़ होनी हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। आगे बहनों में भी जाती है, सब तरह जाती है, तो इसकी जेनेटिक जांच होना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। और रिसर्च के बारे में ये कहेंगे कि बाहर रिसर्च अभी ह्यूमन ट्रायल चल रहा है यूएसए में, लेकिन हमारे देश के साइंटिस्ट भी पीछे नहीं हैं। हमारे यहाँ चूहों पे साबित हो गया है, लेकिन फंड की वजह से अभी रुका हुआ है। तो आपके माध्यम से हम माननीय प्रधानमंत्री जी को यही बात पहुँचाना चाहते हैं कि प्रिवेंशन, अर्ली इंटरवेंशन और रिसर्च पर काम हो, और शोध पे अगर काम हो गया तो हम बहुत कम कीमत में अपने देश में ये दवाई ले आएँगे। हमें तो लगता है हम बाहर के देशों को भी इस दवाई के माध्यम से मदद करेंगे।
कहीं ना कहीं आपने जिक्र किया कि जेनेटिक जेनेटिक डिसऑर्डर हम इसे कह सकते हैं।
ये जी, ये जेनेटिक जेनेटिक डिसऑर्डर है।
और जी जी, तो अगर हम बात उम्र की करें तो क्या किसी भी उम्र के व्यक्ति को ये हो सकता है या फिर एक पर्टिकुलर उम्र के बाद इस तरह की क्षमता सामने आई?
हाँ। मस्कुलर डिस्ट्रोफी के बारे में बताऊँ कि कई प्रकार की होती है। कुछ जो ड्यूशन मस्कुलर डिस्ट्रोफी जो सबसे घातक है वो चार पाँच साल के बच्चों में हो जाती है और उसके सिम्टम बारह तेरह साल में आते हैं और बच्चा व्हीलचेयर पे आ जाता है, लाइफ भी थोड़ी कम रहती है। लेकिन कई मस्कुलर डिस्ट्रोफी है जैसे L G M D, इसमें एज थोड़ी ज़्यादा होती है और इसके सिम्टम बाद में आते हैं और कुछ और तरह की मस्कुलर डिस्ट्रॉफी वो फोर्टी फिफ्टी ईयर्स में भी आती है। तो इस ये टाइप के अनुसार ही इसका प्रोग्रेशन रहता है और उसी तरह से ये घातक रहती है। मतलब हर टाइप में थोड़ा थोड़ा चेंज है, सिम्टम भी थोड़े चेंज है और ये भी चेंज है।
अभी बात संस्था की करें तो अभी संस्था में कितने ऐसे लोग हैं जो इस डिसऑर्डर से जूझ रहे हैं?
अपनी संस्था एक सेंटर है, मस्कुलर डिस्ट्रॉफी रिहेबिलिटेशन सेंटर। यहाँ पे पेशेंट आते हैं, ट्रीटमेंट लेते हैं और जाते हैं। तो कम से कम सबको हम सात से दस दिन ज़रूर रोकते हैं। तो यहाँ पहले हमारे पास बड़े पंद्रह से पेशेंट आ रहे थे, पर मन की बात में उल्लेख होने के बाद यहाँ पे अभी हमारे पास थर्टी फाइव फोर्टी पेशेंट। आपको लगेगा थर्टी फाइव फोर्टी पेशेंट, लेकिन मस्कुलर डिस्ट्रॉफी का एक पेशेंट बाहर निकालना बड़ा मुश्किल काम है। पर प्रधानमंत्री जी के उल्लेख के बाद हमारे पास गोवा से, उड़ीसा से, हिमाचल जैसे एक सोलन शहर में पेशेंट आ रहे हैं और हिमाचल इंडिया का ये मैं कहूँगी कि पहला सेंटर है।
और हम भी यही उम्मीद करते हैं कि बहुत जल्द इस अक्षमता का इलाज हो सके और वो सभी लोग एक उम्मीद के साथ जी सकें।
बिल्कुल बिल्कुल आ हाँ सके।
जी।
हमें पूरा विश्वास है कि अब हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी इस शोध कार्य में हमारी पूरी मदद करेंगे और मस्कुलर डिस्ट्रॉफी के हर मरीज को एक आशा मिल जाएगी। धन्यवाद।
तो आपने सुना कि किस तरह से एक छोटा सा डिसऑर्डर आपकी ज़िंदगी भर के लिए आपके बहुत सारे शरीर के अंगों को ख़राब कर सकता है। तो ऐसे में आपके लिए भी कहीं ना कहीं ये संदेश है कि यदि आपके परिवार का कोई एक सदस्य इस बीमारी से ग्रसित है तो आप अपने आगे की जो जनरेशन है उनका ट्रीटमेंट करवाना बिल्कुल भी ना भूलें और उनको जल्दी से जल्दी उनके सारे टेस्ट करवाए जाएँ, ताकि उनकी जो बीमारी अगर ख़त्म नहीं की जा सकती तो एटलीस्ट उस पर जो है रोक लगाई जा सकती है। और इसी प्रयास के साथ मानव मंदिर लगातार काम कर रहा है, जिसकी सराहना देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मन की बात कार्यक्रम में की है। और उम्मीद यही जताई जा रही है कि जल्द से जल्द शोध कार्य पूरा होगा और इस बीमारी का इलाज निकाल लिया जाएगा। जो लाखों लोग इसी उम्मीद में बैठे हैं कि इस बीमारी का इलाज होगा और उनके अपने अपने पैरों पर खड़ा हो सकेंगे। तो अब ये कार्यक्रम हम यहीं पर समाप्त करेंगे और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मन की बात कार्यक्रम में जिनका जिक्र किया है, वो सेल्फी विद डॉटर हो या फिर स्वच्छ भारत और साथ ही साथ मोटे अनाज को बढ़ावा देना। तो बात मन की बात कार्यक्रम की करें तो इन सौ कड़ियों में प्रधानमंत्री ने वो स्वर्णिम सफ़र पूरा किया है जिसे एक शब्द में हम कहें तो ये जन आंदोलन का नाम हम इसे दे सकते हैं। तो फिलहाल के लिए इतना ही, आपसे फिर होगी मुलाकात एक नए विषय के साथ। तब तक के लिए कैमरा पर्सन राकेश कुमार के साथ हेमलता शर्मा, DD News Shimla.